नमस्कार दोस्तों, बहुत ही शानदार भर्ती निकल कर आ चुकी है Union Bank of India में। यूनियन बैंक में जो है अप्रेंटिसशिप की भर्ती निकाली गई है 500 पोस्ट पे जो है भर्ती निकाली गई है। इसमें आपकी सैलरी जो है पंद्रह हजार रुपए आपको मिलने वाले हैं और ये एक प्रकार का अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग भर्ती है। इसके लिए आपको कैसे फॉर्म को भरना है स्टेप बाय स्टेप मैं आपको जो एक लाइव फॉर्म फिल करके बताऊंगा, ताकि आपको फॉर्म फिल करने में किसी प्रकार की मिस्टेक ना हो और आप इजिली जो इस भर्ती के लिए फॉर्म को अप्लाई कर सकते। चलिए मैं आपको ले चलता हूँ अपने कंप्यूटर के स्क्रीन पे और सारी जानकारी बता दूं कैसे आपको फॉर्म को भरना है। तो फ्रेंड्स, हम आ चुका अपने कंप्यूटर के स्क्रीन पे और यहाँ पे आप देखेंगे Union Bank of India के द्वारा जो है इनके Official Website पे जो है वैकेंसी निकाली गई, अप्रेंटिसशिप वैकेंसी है। यहाँ पे notification पे क्लिक करेंगे तो आपका ये notification डाउनलोड हो जाता है। इस notification में भर्ती की सारी इंफॉर्मेशन को आप पढ़ सकते हैं। मैंने चीजों को हाईलाइट कर रखा हुआ है ताकि मैं आपको पहले अच्छे से समझा सकूं और फिर मैं आपको जो एक लाइव फॉर्म फिल करके बताऊंगा। इसका आवेदन भी स्टार्ट है, आपको इस वेबसाइट पे जो है आके फॉर्म को भरना है। यूनियन बैंक का Official Website पे फॉर्म नहीं भरे जाएंगे। आपको अप्रेंटिसशिप का जो एनएटीएस का वेबसाइट होता है ना अप्रेंटिसशिप का, वहां से फॉर्म को भरना है। ये देखिए Union Bank of India में अप्रेंटिसशिप 500 पोस्ट 27 अगस्त से 17 सितंबर तक आप फॉर्म को अप्लाई करने वाले हैं। तो यहीं से आपको फॉर्म को भरना है। अभी मैं आपको फॉर्म भरने का पूरा प्रोसेस बताऊंगा। पहले आपको यहाँ पे एक नया रजिस्ट्रेशन करना होगा, प्रोफाइल बनाना होगा, फिर आपको लास्ट में फॉर्म को भरना होता है। पूरा प्रोसेस आपको समझाऊंगा, वीडियो को लास्ट तक देखिए और वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज लाइक करिए। देखिए Union Bank of India invites online application from Indian citizen engagement of apprenticeship. Apprenticeship के लिए भर्ती निकाली गई है और आपको बताया गया कि इसी वेबसाइट से आपको जो है फॉर्म को अप्लाई करना है। इसके बाद यहाँ बताया गया कि नंबर ऑफ पोस्ट कितने हैं, तो यहाँ पे आपको देखिए अलग अलग जो है स्टेट वाइज वैकेंसी को आपको दिखाएगा। उत्तर प्रदेश में इकसठ, उत्तराखंड में तीन, तेलंगाना में बयालीस, तमिलनाडु में पचपन, राजस्थान में ऐसे, पंजाब में दस, दिल्ली में सत्रह, ऐसे करके महाराष्ट्र में छप्पन, केरला में ऐसे आपको 500 पदों पर भर्ती आपको निकाली गई है। बिहार में पांच वैकेंसी, असम में चार है, इस तरह से आंध्र प्रदेश में पचास, अरुणाचल प्रदेश में एक। तो आप जो है आवेदन दे सकते हैं, शानदार अपॉर्चुनिटी आपके लिए। आपका उम्र 20 वर्ष कंप्लीट हो जाना चाहिए, मैक्सिमम 28 वर्ष से ज्यादा नहीं होना चाहिए। एक अगस्त 2024 को आपकी उम्र की गणना की जाएगी। एक अगस्त उन्नीस सौ छियानवे से लेकर एक अगस्त 2004 के बीच आपका डेट ऑफ बर्थ है तो आप फॉर्म को भर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप एस सी एस टी से आते हैं तो पांच साल का छूट मिलेगा, यानी आपका उम्र यहाँ पे बत्तीस तैंतीस वर्ष है, बीस से लेकर तैंतीस वर्ष, तो आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं उम्र में छूट लेकर। इसके अलावा अगर आप ओबीसी हैं तो आपको जो है ना तीन साल का छूट मिलेगा, यानी बीस से लेकर इकतीस वर्ष की आपकी उम्र सीमा है, तो आप इस भर्ती के लिए अप्लाई करेंगे। यहाँ पे आपको मैक्सिमम जो है उम्र सीमा यहाँ पे देखने को मिलता है अलग अलग कैटेगरी वाइज। यहाँ पे जॉब प्रोफाइल बताया गया है, ये एक जो है एम्प्लॉयमेंट आपका नहीं जो है समझा जाएगा, मतलब आप ये जो परमानेंट एम्प्लॉय नहीं कहलाएंगे, आपको जो है ना एक साल की ट्रेनिंग मिलती है। यहाँ बताया गया वन ईयर का ट्रेनिंग होता है, उसके बाद आपको एक सर्टिफिकेट मिलता है। और यहाँ पे आपको जो है ना आगे चल के जब भी वैकेंसी आती है ना परमानेंट बैंकों में, तो वो आपको छूट मतलब बताया जाता है कि यहाँ पे अगर आपने स्टाइपन मतलब किया, मतलब आपने जो है ट्रेनिंग ले रखा होगा, अप्रेंटिसशिप किया होगा, तो आपको छूट मिल जाता है, तो ये आपका बेनिफिट्स मिल जाता है। अब यहाँ पे देखेंगे तो आपको स्टाइपन यानी बेनिफिट जो मिलता है वो आपको पंद्रह हजार पर मंथ आपको सैलरी मिलता है। और यहाँ पे आपको सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बताया गया है कि आपका जो इसमें रिटन एग्जाम होगा, ऑनलाइन टेस्ट आपको देना होगा और उसके बाद आपका जो है फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगा। इसमें आपका जो है ग्रेजुएशन होना चाहिए, ग्रेजुएशन आपने कंप्लीट कर रखा हो तो आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। How to apply का सेक्शन दिया गया है, आपको फी जो है जमा भी करना होगा फॉर्म भरने के लिए। तो यहाँ पे बताया गया पहले आप जो है इस वेबसाइट पे रजिस्ट्रेशन अपना कर लेंगे और उसके बाद से एनएटीएस के पोर्टल पे जाके आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे। फॉर्म को अप्लाई करते समय आपको जो है एक मेल आएगा। जब आप फॉर्म फाइनल सबमिट कर देंगे ना एनएटीएस की वेबसाइट पे, तो इनके द्वारा एक मेल आएगा, उसमें आपको पेमेंट की सारी जानकारी लिखी रहेगी कि आपको कैसे पेमेंट जमा करना है। तो यहाँ से आप जो है मेल को रिसीव करेंगे, आपके जो भी मेल है एनएटीएस पर रजिस्ट्रेशन करते हुए जो आप मेल देंगे वो ही मेल पे आपको जो है इनके द्वारा एक एसएमएस आएगा, उस एसएमएस में आपको पूरी जानकारी रहेगी मेल में कि आपको कैसे पेमेंट जमा करना है। फिर पेमेंट जमा करके स्क्रीनशॉट आपको जो ये लोग मेल करते हैं और उसके बाद आपका जो अप्लाई हो जाता है। तो ये आपका एप्लीकेशन फी लगता है। जनरल ओबीसी के लिए 800, ऑल फीमेल के लिए 600, एससी के लिए 600 और विकलांग के लिए 400 रुपए एप्लीकेशन फी आपको यहाँ पे लगते हैं। अब आपका जो एग्जामिनेशन है वो सितंबर 2024 में यहाँ पे बताया गया कि आपका टेंटेटिवली जो है कंडक्ट करे जा सकते हैं, तो आप लोग तैयारी में लग सकते हैं। रिजल्ट के बारे में बताया गया है, अनाउंसमेंट वगैरह के बारे में आपको यहाँ पे बताया गया है। तो मैंने जो है आपको एडवर्टाइजमेंट बता दिया। अब आपको बताते हैं कि कैसे आपको फॉर्म को भरना है। फॉर्म भरने के लिए आपको आना होगा N A T S dot education dot G O dot in की वेबसाइट पे। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यहाँ पे आपको स्टूडेंट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको अपना जो रजिस्ट्रेशन करना है, रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको आधार कार्ड, एक ईमेल आईडी, एक mobile number, passport size photograph, Aadhaar seeded map account number और एक क्वालिफिकेशन के जो भी इंफॉर्मेशन आपको देना होगा उसका पीडीएफ भी चाहिए और आपको बैंक पासबुक की जानकारी भी चाहिए या स्टेटमेंट भी आप दे सकते हैं। आपको यहाँ पे यस कर देना है और यहाँ पे आपको अपना जो है जानकारी भरना है। यहाँ पे email address, mobile number, captcha code भर के आपको सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। जैसे आप ओटीपी पे क्लिक करेंगे आपके मोबाइल पे ओटीपी जाएगा, ओटीपी को वेरीफाई करके आप नेक्स्ट करेंगे। जैसे ओटीपी सेंड पे क्लिक करेंगे आपके ईमेल पे ओटीपी चला जाएगा, इस वाले बॉक्स में ईमेल वाला ओटीपी और मोबाइल पे ओटीपी चला जाएगा, मोबाइल वाला ओटीपी इस वाले बॉक्स में लिख के आपको जो वेरीफाई ओटीपी पे क्या करना है, क्लिक कर देना है। मोबाइल ईमेल ओटीपी वेरीफाई करते हैं, यहाँ पे आप देखेंगे तो इस प्रकार से आपका जो है आ जाएगा आवेदन फॉर्म। अब यहाँ पूछ रहा है कि have you undertake any previous training, आपने कभी जो है इसके पहले अप्रेंटिसशिप की प्रोग्राम जो है ट्रेनिंग लिया लिया है तो यस करेंगे वरना नो करेंगे, तो नो ही आपको करना है। प्रीवियस ईयर ट्रेनिंग आप ले चुके हैं तो आप एलिजिबल नहीं है। आपके पास कोई वर्क एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ नो करेंगे। और यहाँ पे have you passed out regular या पार्ट टाइम डिस्टेंस, आप जो है पास कर चुके हैं रेगुलर से या पार्ट टाइम या डिस्टेंस वाला, तो आपका जो भी है तो रेगुलर यहाँ मोस्टली लोग करते हैं, जैसे कि जो ओपन स्कूलिंग से करता है उनका डिस्टेंस होता है या पार्ट टाइम होता है। अगर आप रेगुलर क्लास करके जो है यहाँ पे अपना एजुकेशनल क्वालिफिकेशन फुलफिल कर रहे हैं तो आपका रेगुलर होता है। अब यहाँ अपना पूरा नाम लिखेंगे, डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे आपको बताना है, फिर यहाँ जेंडर बताना है, मेल फीमेल, कैटेगरी बताना है, ओबीसी का ऑप्शन है और यहाँ पे एससी एसटी का है, अदर का भी ऑप्शन है। मान लीजिए आप जनरल से आते हैं तो आप अदर चूज करेंगे, ओबीसी आते हैं तो ओबीसी चूज करेंगे और एससी आते हैं एससी, एसटी आते हैं एसटी। तो ये सेंट्रल लेवल का है, तो आप देख लीजिएगा कि किस कास्ट से बिलोंग करते हैं। इस तीन ऑप्शन को छोड़ के आप दूसरे किसी कास्ट से आते हैं तो आप अदर चूज कर लेंगे ऐसे। तो ओबीसी और एस सी और बाकी अदर तीन चार ही ऑप्शन है यहाँ पे। यहाँ पे अपना आधार नंबर लिखना है। यहाँ पे upload Aadhaar card, Aadhaar card की फोटो कॉपी आपको अपलोड करनी है जो कि एक एमबी से कम होना चाहिए। स्टेट आप इंस्टीट्यूट बिलोंग, मतलब आपको अपना जो है स्टेट का नाम बताना है जहां से आपका इंस्टीट्यूट बिलोंग करता है। तो आप अपना इंस्टीट्यूट का जो है यहाँ पे स्टेट चूज करेंगे। District to which institute belong, आप जहाँ से क्वालिफिकेशन फुलफिल करते हैं आप कहाँ से, उस डिस्ट्रिक्ट कहाँ से आता है वो। तो यहाँ पे थोड़ा समय लगेगा आने में क्योंकि यहाँ पे डाटा फैच होता है। देखिए आ गया। आप अपना जो है यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट का यहाँ पे नाम बता देंगे जहाँ से आपने इंस्टीट्यूट, जहाँ से आपने पढ़ाई किया हुआ ग्रेजुएशन वाला। फिर इंस्टीट्यूट का नेम, किस विद्यालय से आपने पढ़ाई किया हुआ, देखिए यहाँ पे सभी विद्यालय का नाम आ रहा है, देख रहे हैं ना, DN college, college of nursing, बहुत सारा आ रहा है। तो जहां से आपने किया हुआ है उसमें से चूज कर लेंगे, जहां से भी आपका है, पटना कॉलेज भी है, सब हर जगह का आएगा। अदर है, इसमें से नहीं मैच कर रहा है तो अदर का भी ऑप्शन है। तो आप अब पहले थोड़ा सा समय देके खोजेंगे कि आपका कौन सा कॉलेज है और किस कॉलेज से आपने जो है अपना क्वालिफिकेशन फुलफिल किए हुए, ग्रेजुएशन क्वालिफाई है आप। तो यहाँ देख रहे हैं ना, तो सारा कॉलेज आएगा, नहीं आएगा तो अदर का ऑप्शन है, अदर आप चुनाव करेंगे तो नाम लिखने का आ जाएगा। तो यहाँ पे जो भी आपने क्वालिफिकेशन फुलफिल किया है, अपना जो है राज्य का नाम, डिस्ट्रिक्ट का नाम और इंस्टीट्यूट का नाम और इंस्टीट्यूट का नाम यहाँ लिख देंगे। तो आपको जहां से पढ़ाई किया वहां का डिस्ट्रिक्ट और स्टेट का नाम और इंस्टीट्यूट का नाम लिखना है। अब यहाँ पे आपको बताना है एजुकेशन टाइप, पास आउट आप जो है क्या किए हैं, या डिप्लोमा इन जनरल स्ट्रीम है या वोकेशनल है, इंजीनियरिंग है, या जो जनरल स्ट्रीम होता है या वोकेशनल होता है, टेक्नोलॉजी टाइप का आपने कोई कोर्स कर रखा है। तो जो बीए बीएससी वगैरह किए हैं वो जनरल स्ट्रीम आ जाएंगे। अगर कोई इंजीनियरिंग किया, जैसे बीए बी टेक किया है तो इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी आएगा। कोई डिप्लोमा किया है तो यहाँ पे देखेंगे तो आपका डिप्लोमा का भी ऑप्शन वगैरह आता है। ग्रेजुएशन इन इंजीनियरिंग या टेक्नोलॉजी है, डिप्लोमा इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी है, यहाँ देख रहे हैं ना, तो डिप्लोमा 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 और नीचे का जो है ग्रेजुएशन ग्रेजुएशन ग्रेजुएशन, तो ऐसे देख सकते हैं आप। तो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे चुनाव करेंगे। तो यहाँ देखिए इस तरह से आ रहा है, you have passed out general bachelor degree, bachelor of computer application, BCA, bachelor of arts fine arts, bachelor of business administrative, elementary यहाँ पे आ रहा है बहुत सारा। अगर इसमें मैच बैचलर ऑफ आर्ट्स भी है, देखिए बैचलर ऑफ कॉमर्स भी है, बैचलर ऑफ साइंस है, इसमें से कोई आपका होना चाहिए, आपको हाँ हाँ कर देना है। ऐसा आप देखना चाहते हैं कि इसके अंतर्गत कौन कौन सा आएगा तो देखिए ये सारे जो है कोर्सेस आएंगे, हाँ कर देंगे। तो आप देख लीजिएगा, वोकेशनल में देखेंगे तो यहाँ पे आपको इस तरह से आएगा। तो आ, ये देखिए आपका ये सब आ रहा है, इसमें से कोई एक है तो आप यहाँ यस कर देंगे। फिर कोर्स का नाम चूज करेंगे आपने कौन सा किया, बैचलर ऑफ आर्ट्स है या बैचलर ऑफ कॉमर्स है, बैचलर ऑफ साइंस है, जो भी आपने चुनाव कर लेना है। फिर यहाँ पे स्पेशलाइजेशन आपका जो है स्पेशलाइजेशन क्या है, जैसे अगर आप ऑनर्स से पढ़ें तो ऑनर्स का जो भी विषय आपका मेन है चूज कर लें, जैसे इंग्लिश है, इकोनॉमिक्स है और जो भी विषय होता है, हिंदी है, तमाम यहाँ पे आपको मिलेगा, जनरल हिस्ट्री सब चीज आपको मिलेगा, आप यहाँ से चूज कर लेंगे जो भी आप पढ़ाई किए हुए हैं अपना मेन स्पेशलाइजेशन। फिर स्टूडेंट आईडी या रोल नंबर, कोई एक आपको लिखना है, आपको पता ही होगा रोल नंबर, आप लिख दीजिएगा। पासिंग ईयर बताएंगे कौन से ईयर में आपने जो है ग्रेजुएशन पास आउट किए हुए हैं। फिर आपका जो है पासिंग मंथ क्या है, फिर यहाँ पे परसेंटेज क्या है ग्रेजुएशन का आप वो बता देंगे। सीजीपीए है तो उसको कन्वर्ट करना होगा परसेंटेज में, यूनिवर्सिटी का जो भी फॉर्मूला होता है उसके अकॉर्डिंग। अब आता है यहाँ पे ईमेल एड्रेस, मोबाइल नंबर, ये आपका रहेगा। पासवर्ड आपको बनानी है, जैसे चाहे वैसे आप पासवर्ड बना सकते हैं। फिर उस पासवर्ड को कंफर्म करेंगे। लॉगिन पर्पज के लिए पासवर्ड आपसे मांगा जा रहा है। फिर आपको जो इस कैप्चा कोड को यहाँ भरना है, जैसे मेरे केस में दस माइनस थ्री है तो यहाँ सेवन हो जाएगा। अगर प्लस होगा माइनस होगा, जो भी होगा आप कैलकुलेट कर लीजिएगा और उसका यहाँ पे आंसर लीजिएगा, सबमिट करना है। सबमिट करते हैं फ्रेंड्स, इस प्रकार से आपके पास मैसेज आएगा कि आपका जो है अकाउंट हो चुका है क्रिएट, लेकिन आपको जो एक मेल भेज दिया गया है और उस मेल पे जो है एक लिंक है, उस लिंक पे क्लिक करके आप अपने अकाउंट को क्या करेंगे, एक्टिवेट करेंगे। तो हम क्या करेंगे, ओके करेंगे। ओके करते ही अब हमको ये लॉगिन पेज पे लेकर आएगा। हम यहाँ पे लॉगिन करने से पहले अपने मेल आईडी को चेक करेंगे। इनके द्वारा जो एक मेल भेजा गया है उस मेल में क्या होगा, एक लिंक होगा, उस लिंक पे क्लिक करके आपको जो अकाउंट को एक्टिवेट कर लेना है। तो कुछ इस प्रकार से फ्रेंड्स मेल आएगा। यहाँ देखेंगे एक्टिवेशन वेरिफिकेशन लिंक रहेगा और यहाँ पे आपको रेफरेंस नंबर भी रहेगा। आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपका आईडी जो है एक्टिवेट हो जाएगा, मतलब अकाउंट जो आपका एक्टिवेट हो जाएगा। जैसे आप इस पे क्लिक कर देंगे और जैसे यहाँ पे ओपन होगा तो समझिए आपका अकाउंट यहाँ पे एक्टिवेट हो जाएगा। इस प्रकार से फ्रेंड्स आप देखेंगे तो अकाउंट हैज बीन एक्टिवेटेड लिख देगा, प्लीज लॉग इन। अब आपको लॉग इन कर लेना है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो है अब लॉग इन करेंगे, लॉग इन पेज पे आ जाएंगे। अब हम अपना ईमेल एड्रेस, पासवर्ड और कैप्चा कोड भर के लॉग इन करेंगे। लॉग इन करते हैं फ्रेंड्स, ये आपको पांच स्टेप आगे आपको करने हैं। तो ये पांचों स्टेप को समझिए स्टेप बाय स्टेप क्या करना आगे। अब यहाँ देखेंगे तो आपको जो है पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ बोला गया अपलोड करने के लिए, तो जेपीजी या पीएनजी में आपको पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ अपलोड करना है। यहाँ आपको अपना मदर्स नेम या फादर्स नेम को लिखना है। इसके बाद आप नीचे आएंगे तो यहाँ पूछेगा आप माइनॉरिटी से आते हैं, तो आप यहाँ पे बताएंगे माइनॉरिटी से हाँ हम आते हैं, और यहाँ पे कम्युनिटी का नाम बताएंगे। विकलांग है तो यस करेंगे वरना नो करेंगे। अगर आप नहीं आते तो नो कर दीजिए, डिसेबल हो जाएगा। विकलांग है तो यस करेंगे और विकलांगता के बारे में बताएंगे, नहीं है तो नो करेंगे और यहाँ सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। अब सेव एंड नेक्स्ट करते हैं, अगले स्टेप में देखेंगे तो यहाँ पे आपको जो इस प्रकार से आपका जो क्वालिफिकेशन वाला जानकारी यहाँ पे आपको आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको ग्रेजुएशन का जो है प्रोविजनल या पासिंग सर्टिफिकेट कोई एक आपको लगाना है, या तो प्रोविजनल है तो प्रोविजनल लगा दीजिए, पासिंग है तो पासिंग सर्टिफिकेट लगा दीजिए। और यहाँ पे पीडीएफ में एक एमबी से कम होना चाहिए। फिर यहाँ पे आपको जो है graduation in general stream joint after, मतलब यहाँ पे किसके बाद आपने ग्रेजुएशन किया था, तो टेन प्लस टू के बाद किए होंगे तो टेन प्लस टू आप यहाँ चूज करेंगे और यहाँ पे टेन प्लस टू के बारे में जानकारी को भर देंगे। और जो भी आपका इंस्टीट्यूट है, जिस राज्य से आपने पढ़ाई किया उसका स्कूल का नाम आएगा, फिर स्कूल का नाम, बोर्ड का नाम, फिर स्टूडेंट इनरोलमेंट आईडी या रोल नंबर आप लिख सकते हैं। फिर यहाँ पे अबाउट your self अपने बारे में बताएं, फिर स्कूल परसेंटेज कितना परसेंट आपको प्राप्त हुआ ग्रेजुएशन में वो बताएंगे। जनरल स्किल के बारे में आपको बताना है, अपने बारे में कुछ बता दीजिए, जैसे कि add a comma separate values, जो जो आपको कुछ स्किल्स पता है। फिर लैंग्वेज आप कौन कौन से जानते हैं, जैसे हिंदी इंग्लिश जो भी है, कॉमा देके आपको जो है लिखना है और यहाँ पे आपको सेव एंड नेक्स्ट कर देना है। अब अगले स्टेप में देखेंगे तो यहाँ पे आपको जो है ना अपना एड्रेस को लिखना है। तो यहाँ पहले पिन कोड लिखेंगे ना, जो भी आपका पिन कोड है, तो ऑटोमेटिक यहाँ पे आप देखेंगे तो आपका पोस्ट ऑफिस उसके अकॉर्डिंग आएगा, फिर डिस्ट्रिक्ट आ जाएगा और राज्य आ जाएगा ऑटोमेटिक पिन कोड लिखते ही। तो परमानेंट एड्रेस जो भी आपका अच्छे से लिख देंगे, जो भी आप पिन कोड यहाँ लिखे, मैं एक और एग्जाम्पल यहाँ पे पिन कोड लिख रहा हूँ, ये देखिए आ गया ना ऑटोमेटिक, देख रहे हैं। तो ऐसे आपको जो है क्या करना है, पोस्ट ऑफिस चूज करना है, उसके अकॉर्डिंग डिस्ट्रिक्ट और स्टेट आ जाएगा। ऐसे क्या करना है फ्रेंड्स आपको बता देना है। फिर आप प्रॉपर एड्रेस जो होता है डिस्ट्रिक्ट और पोस्ट ऑफिस और पिन कोड को छोड़ के वो प्रॉपर एड्रेस यहाँ पे लिखेंगे। फिर प्रेजेंट एड्रेस आपको उसी तरह से बताना है, अगर सेम है तो सेम सेम ठीक करेंगे, सेम सेम कॉपी हो जाएगा, अलग है तो अलग अलग आप लिख सकते हैं। फिर यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू कर देनी है। सेव एंड नेक्स्ट करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे पूछेगा ट्रेनिंग का प्रीफरेंस आप दीजिए, तो आपको लोकेशन यहाँ सेट करना है। तो आप यहाँ पे क्या करेंगे, अपना जो है राज्य चूज करेंगे, जहां भी आप लेना चाहते हैं ट्रेनिंग वहां आप चूज करेंगे और अपना जो है डिस्ट्रिक्ट जो भी आप यहाँ देख सकते हैं। फील्ड प्रेफरेंस आप देना चाहते हैं तो यहाँ पे अपना जो है कौन से फील्ड में काम आपको चाहिए, इस तरह से आप जो है फील्ड प्रेफरेंस भी दे सकते हैं। फिर आपको यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू कर देना है। अगले स्टेप में आपको जो बैंक के बारे में बताना है, आपका जो भी बैंक अकाउंट है पहले उसका आईएफएससी कोड लिखेंगे, ब्रांच का नेम ऑटोमेटिक आ जाएगा, बैंक नेम ऑटोमेटिक आ जाएगा आईएफएससी कोड लिखते ही। फिर यहाँ पे अकाउंट होल्डर का नाम और बैंक अकाउंट का नंबर और बैंक का पासबुक यहाँ पे आपको पीडीएफ में अटैच करना है और सेव एंड प्रीव्यू पे क्लिक करना है। तो अकाउंट डिटेल्स अपना जो यहाँ पे दे दीजिएंगे। सेव एंड करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको जो है इस तरह से आ जाएगा कि आपने क्या क्या जानकारी फिल किया, मतलब पेज प्रीव्यू आप जानकारी को वेरीफाई करेंगे कि जो भी आपने जानकारी दिया सब चीज सही है। तो आप नीचे मिलाते हुए आएंगे, यहाँ देखेंगे आपको टर्म कंडीशन एग्री करना है। यहाँ पे अगर आपको लग रहा है इसमें कुछ भी गलती है तो आप एडिट करेंगे, नहीं गलती है तो आप यहाँ पे फाइनल सबमिट पे क्लिक करेंगे। आप प्रिंट करके भी देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं अच्छे से कि हाँ सारा जानकारी सही कि नहीं है। फिर क्या करेंगे फाइनल सबमिट, अभी आपका फॉर्म फाइनल सबमिट हो जाएगा। फॉर्म फाइनल सबमिट होते ही फ्रेंड्स आपका इस प्रकार से डैशबोर्ड आपका ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपका नाम, आपका डेट ऑफ बर्थ, आपका नाम वगैरह यहाँ शो होता है। यहाँ एडिट प्रोफाइल का भी ऑप्शन है। अब आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे तो जो भी वैकेंसी यहाँ चल रही है वो आपका यहाँ पे शो कर रहा है नीचे में, इतनी सारी वैकेंसी चल रही है। देखिए हमने आपको प्रोफाइल यहाँ पे अपडेट करना बताया, हमने जो है रजिस्ट्रेशन करना बताया। अगर आप पहले से इस पोर्टल पे रजिस्टर्ड हैं तो आपको रजिस्ट्रेशन करने की आवश्यकता नहीं है। आप सीधे क्या करेंगे, यहाँ से आप रजिस्ट्रेशन किए थे ना, तो आप यहाँ पे क्या करेंगे, स्टूडेंट लॉगिन पे क्लिक करेंगे और अपना email ID password captcha code भर के आप लॉगिन करके अपना जो है फॉर्म को कंटिन्यू कर सकते हैं। तो मैंने आपको रजिस्ट्रेशन करने का प्रोसेस बताया, अगर आप पहले से रजिस्टर हैं तो लॉगिन कर सकते हैं। तो चलिए हमने यहाँ पे लॉगिन कर लिया हुआ है। यहाँ पे हम क्या करते हैं, अब अप्लाई करते हैं। तो देखिए यहाँ पे आपको जितनी वैकेंसी चल रही है ना वो सारी वैकेंसी आपको शो कर रही है। देख रहा है ना, इस प्रकार से आपको देखने को मिल रहा है। आपको और दूसरे पेज पे जाना है, यहाँ पे पेज टू पे चले जाएंगे। अब पेज टू पे आने पे आप देखेंगे तो इस प्रकार से आपको वैकेंसी नहीं शो कर रही है। इसमें हम एक बार जो यहाँ पे हंड्रेड कर लेते हैं। अच्छा चलिए मैं पेज नंबर एक पे आ जाता हूँ। यहाँ पे अगेन मैं क्या करता हूँ, अच्छा ये देखिए यहाँ पे पेज नंबर टू ऊपर में आ रहा है। ये देखिए आएगा Union Bank of India page number two पे अप्रेंटिसशिप यहाँ लिख रहा है with Union Bank of India. यहाँ पे आपको क्या करना है फ्रेंड्स, इसके सामने जो ऑप्शन मिल रहा है अप्लाई करने का, ये देखिए अप्लाई व्यू, तो आप अप्लाई पे क्लिक करेंगे। अगर आप व्यू करके देखना चाहते हैं तो व्यू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको दिखा देगा कि ये किस प्रकार की वैकेंसी है, लास्ट डेट क्या है, आपके लिए क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, ये सब आपको यहाँ पे कोर्स टाइप में सब चीज यहाँ पे दिया हुआ है। आप व्यू करके देख सकते हैं कोर्स का टाइप क्या है, आपको एनुअल स्टाइपेंड कितना मिलेगा, ये सब आपको देखने को मिल जाता है। तो आप व्यू करके देख सकते हैं, ठीक है ना। इससे रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स देखना चाहते हैं तो ये सेम नोटिफिकेशन भी आप यहाँ से देख सकते हैं। चलिए फिर हम क्या करते हैं, डैशबोर्ड पे आ जाते हैं। डैशबोर्ड पे आने के बाद से या बैक यहाँ से भी हम आ सकते थे। बैक आने के बाद से फ्रेंड्स हम अगेन जो है आ जाएंगे यहाँ पे पेज नंबर टू पे और यहाँ पे देखेंगे यूनियन बैंक, आप अप्लाई पे क्लिक करेंगे। जैसे अप्लाई वाले पे क्लिक करेंगे हमारा फॉर्म जो है जाके अप्लाई हो जाएगा। अब आपका जैसे अप्लाई हो जाता है, देखिए अप्लाई करते हैं आपको कुछ नहीं करना, ये सीधे आपका अप्लाई हो गया। देखिए अप्लाई हो गया और यहाँ देखिए एडवर्टाइजमेंट अगेंस्ट आपको अप्लाई तीन देखने को मिल जाता है। मैंने अपने फॉर्म जो है फिलअप कर दिया। अगर आपका पहली बार कर रहे हैं तो यहाँ पे दो दिखाता या एक दिखाता। अब यह देखिए मैंने अप्लाई कर दिया, मैं वेरीफाई करना चाहता हूँ पेज पे टू पे जाऊंगा, ये देखिए अप्लाइड जो है डिसेबल हो गया मेरे केस में और यहाँ लिख दिया अप्लाइड, यानी आपने फॉर्म को अप्लाई कर दिया है। अब आपको जो है ना क्या होगा कि एक दिन या दो दिन बाद जो है इनके द्वारा मेल आएगा, उस मेल में पेमेंट जमा करने का इंस्ट्रक्शन रहेगा। आप क्या करेंगे, पेमेंट जमा कर देंगे। पेमेंट जमा करने के बाद से फ्रेंड्स आपको क्या होगा जो है पेमेंट का रिसीविंग मिल जाएगा और उसके बाद क्या करेंगे आप जो है वेट करेंगे अपने एग्जाम की जो है तैयारी स्टार्ट कर देंगे। तो इस तरह से आपको फॉर्म को अप्लाई करना है। आशा करता हूँ आपको सारी जानकारी समझ में आया होगा और जैसे आप शॉर्टलिस्ट होंगे आपको एडमिट कार्ड जारी होगा और उसके बाद से आपका जो एग्जाम होगा। मिलता है फ्रेंड्स किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, आपका दिन शुभ।